Hello दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और तिलक लगा के स्वागत करता हूं आपका mechanical guru YouTube चैनल पर। बहुत अच्छी खबर आ रही है भाई लोग, department of atomic energy की तरफ से, institute of plasma research की तरफ से यहाँ पे BE BTech और DIPLOMA freshers के लिए recruitment निकला हुआ है। फॉर्म भरने की कोई भी फीस नहीं रखी गई है, कोई भी फीस नहीं है। मैंने पूरा फॉर्म भर के देखा है, कोई एक रुपया भी नहीं मांगेगा आपसे। डिटेल में हम इसी के नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। एक बार फिर से बता देता हूँ, फॉर्म भरने की कोई भी फीस नहीं है। अगर आप एलिजिबल हो तो आपको बिल्कुल फॉर्म भरना है, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। कुछ पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस है, उनके बारे में बात नहीं करेंगे इस वीडियो में, सिर्फ उन्हीं पोस्ट के बारे में बताऊंगा जहां पे freshers अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। डिटेल में इसी के नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं, किस तरह हमको अप्लाई करना है, कौन कौन एलिजिबल है, क्या है क्राइटेरिया, सिलेक्शन वलेक्शन कैसे होने वाला है, हर चीज बताता हूँ। बस आपको आखिरी तक बने रहना पड़ेगा मेरे साथ। मेरा नाम है अंकित। तो भाई लोग, जैसा मैंने बताया, department of atomic energy institute of plasma research की तरफ से नोटिफिकेशन आया है। प्रोजेक्ट साइंटिफिक ऑफिसर की पोस्ट के लिए BE BTech वाले अप्लाई कर सकते हैं, कुछ पोस्ट के लिए freshers अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। और सिलेक्शन होता है तो प्रोजेक्ट साइंटिफिक ऑफिसर के तौर पे सिलेक्शन होता है, 7,000 रुपीज पर मंथ मिलेगा। प्रोजेक्ट साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है, DIPLOMA वालों के लिए बहुत सारी ब्रांचेस एलिजिबल है, 44,000 रुपीज पर मंथ मिलेगा। प्रोजेक्ट technician की पोस्ट और प्रोजेक्ट ट्रेडमैन की पोस्ट है, यहाँ पे 26,000 रुपए पर मंथ मिलेगा। फॉर्म भरने की कोई भी फीस नहीं है, मैंने फॉर्म भर के देखा है। और अगर आप एलिजिबल हैं तो बिल्कुल इस फॉर्म को भरिएगा, छोड़िएगा मत, क्योंकि कोई भी फीस नहीं है। यहाँ पे अगर हम एलिजिबिलिटी के बारे में बात करूँ तो प्रोजेक्ट ए के अंदर जो पोस्ट निकली हुई है प्रोजेक्ट साइंटिफिक असिस्टेंट की, इसमें भाई लोग DIPLOMA वालों के लिए 1 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। लेकिन यहाँ पे 2 पोस्ट हैं DIPLOMA इलेक्ट्रिकल freshers के लिए। प्रोजेक्ट ए के अंदर 2 पोस्ट है DIPLOMA इलेक्ट्रिकल freshers के लिए। DIPLOMA इलेक्ट्रिकल वाले freshers बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। नेक्स्ट प्रोजेक्ट बी के अंदर प्रोजेक्ट साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है, जिसके लिए बीएससी फिजिक्स वाले और DIPLOMA इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। DIPLOMA इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं project scientific assistant project B के अंदर। प्रोजेक्ट सी के अंदर प्रोजेक्ट साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है, इसके लिए diploma electronics instrumentation electrical mechanical वाले अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। यहाँ पे प्रोजेक्ट ट्रेड्समैन की भी पोस्ट है, जिसमें आईटीआई वाले इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। प्रोजेक्ट डी के अंदर पोस्ट है भाई लोग, जिसमें प्रोजेक्ट साइंटिफिक ऑफिसर की पोस्ट है BE BTech mechanical वालों के लिए, जो कि बहुत अच्छी खबर है। मैकेनिकल वालों के लिए कोई भी फीस नहीं है और सिलेक्शन होता है तो 70,000 रुपीज पर मंथ मिलेगा। BE BTech mechanical वाले अप्लाई कर सकते हैं, एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। इसके अलावा कंप्यूटर साइंस वालों के लिए भी यहाँ पे पोस्ट है, यहाँ पे डिजायरेबल में उनके लिए एक्सपीरियंस लैब व्यू में रखा गया है। अगर लैब व्यू में आपका एक्सपीरियंस है, कंप्यूटर साइंस वाले हैं तो बढ़िया रहेगा आपके लिए, और अगर एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर हैं आप कंप्यूटर साइंस वाले तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
इसके बाद प्रोजेक्ट ई के अंदर प्रोजेक्ट साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट निकली है diploma कंप्यूटर साइंस वालों के लिए। इसके अलावा प्रोजेक्ट एफ, जी और एच के अंदर जितनी भी पोस्ट है उसके लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है, कहीं पे 1 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है, कहीं पे 2 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो भाई लोग प्रोजेक्ट डी के अंदर पोस्ट है BE BTech mechanical वालों के लिए। इसके अलावा प्रोजेक्ट सी के अंदर, प्रोजेक्ट बी के अंदर, प्रोजेक्ट ए के अंदर diploma वालों के लिए, बहुत सारी ब्रांचेस वालों के लिए पोस्ट है। एलिजिबिलिटी कौन कौन सी ब्रांचेस वालों के लिए पोस्ट है मैंने आपको बता ही दिया। बिल्कुल फॉर्म भरिएगा, कोई भी फीस नहीं है। एज लिमिट की बात करूं तो मैक्सिमम 30 साल, 30 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। 31/1/2019 तक आपकी उम्र 30 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा पास आउट ही अप्लाई कर सकते हैं, अगर अभी आप फाइनल ईयर में है तो आप एलिजिबल नहीं है। अपॉइंटमेंट जो है ये टेम्पररी होगा या प्रोजेक्ट जब तक खत्म नहीं होता तब तक चलेगा, या फिर 31 मार्च 2020 तक ये चलने वाले, 31 मार्च 2020 तक ये आपकी नौकरी रहेगी, या फिर वह प्रोजेक्ट जब तक खत्म नहीं होता तब तक आपकी ये नौकरी चलेगी। सिलेक्शन, पहले तो भाई आप लोग इतने सारे लोग अप्लाई करेंगे, फॉर्म भरने की कोई भी फीस नहीं है, तो एज लिमिट, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के हिसाब से, परसेंटेज के हिसाब से स्क्रूटनी किया जाएगा। लिमिटेड लोगों को रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू के लिए फिर इन्वाइट किया जाएगा। तो आप अगर फॉर्म भरते हैं तो जरूरी नहीं है आपको रिटर्न के लिए बुलाया ही जाए, लेकिन भाई लोग अगर आपके क्वालिफिकेशन में परसेंटेज बहुत अच्छे, एज लिमिट के अंदर आप आते हैं, आप अच्छा किए हुए हैं BE BTech diploma में, तो आपको रिटर्न के लिए बुलाया जा सकता है। तो यह है selection procedure. फॉर्म भरने की आखिरी डेट 31/1/2019, 31/1/2019 रखी गई है। तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो बिल्कुल फॉर्म भरिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अप्लाई कैसे करना है, पहले आपको न्यू यूजर में जाके आपको साइन इन करना पड़ेगा, फिर एक पेज खुलेगा जहां पे आपके लिए जो भी पोस्ट है उसको देखिए और वहां से आप अप्लाई कर दीजिए। फॉर्म भरने की कोई भी फीस नहीं है, आप आराम से 15 मिनट में अप्लाई कर पाएंगे। और भाई लोग बस यही थी कुछ बातें जो इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता था। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करना, इसे शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ और उनको भी बता दो भाई पोस्ट निकली हुई है institute of plasma research में, फॉर्म भरना और रिटर्न के लिए जाना है। साथ में अगर हमको इन्विटेशन आता है तो करने के सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं आपके लिए रोज ऐसे अच्छी अच्छी वीडियो लेके आता रहता हूँ। बहुत जल्दी हम लोग मिलेंगे भाई लोग। जय जवान जय किसान।